दोस्तों, मैं अल्पना सरोज स्वागत करती हूँ आप सभी का swadisht bhojan चैनल में। दोस्तों, आज मैं आपको तुरंत ही झटपट बनने वाला आम का अचार बनाना बताऊंगी कि आप दोस्तों तुरंत इसे बना के कैसे खाएं। यहाँ पे मैंने लिया है टिकोरा, छोटे आम जो होते हैं दोस्तों वो लिया है मैंने। ये ताज़े आम हैं, आप देख सकते हैं इस तरीके का होता है छोटा आम। इसका बहुत ही आप चटपटा और झटपट अचार बना के तैयार कर सकते हैं और तुरंत खाने लायक भी हो जाता है दोस्तों। तो आप इसकी जो आगे की डंठल होती है उसे आप काट के निकाल दें क्योंकि उसमें बहुत सारा चोपी होता है। उसके बाद आप इसको इस तरीके से फाड़ लीजिए चाकू से और इसके बीज जो है उसे बाहर कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों इसमें जाली वगैरह नहीं पड़े हैं तो ये आराम से कट जाते हैं। दोस्तों अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल की घंटी है उसे बजाना आप नहीं भूलिएगा। तो सेम तरीके से सारे आम को हम काट के तैयार कर लेंगे। दोस्तों जो ये अचार है इसे हमें वेट करने की ज़रूरत नहीं है कि आज काटे, दो चार दिन सुखाएं फिर बनाएं, वैसे कुछ नहीं। आप इसे तुरंत काटें तुरंत बनाएं, ऐसा ही अचार बनने वाला है। और आप वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, तभी जाके आपको इसका बनाने का प्रोसेस अच्छे से समझ में आएगा। तो सारे आम को मैंने काट के तैयार कर लिया है। उसके बाद अब इसमें हम डालेंगे हल्दी का पाउडर दो बड़ा चम्मच। उसके बाद दोस्तों इसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मच नमक। इनको हम अच्छे से मिला देंगे। मिलाने के बाद दोस्तों आधा घंटा बस आपको इसे रखना है या एक घंटा आप इसे रख दीजिए। इसका सारा पानी जो होगा आम में वो सब निकल जाएगा। तो एक घंटे के लिए हम इसे छोड़ देते हैं। एक घंटा हो गया है। एक घंटे के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं आम देखिए कितना सारा पानी छोड़ दिया है और ये सुकुड़ भी गया, देख सकते हैं क्योंकि इसकी क्वांटिटी सुकड़ की कम हो गई है और बहुत सारा पानी छोड़ा है। पानी को हम छान लेंगे, मतलब पानी को छान के बाहर करेंगे और आम को अलग रख लेंगे। तो इससे क्या होता है दोस्तों, ये रहा तुरंत झटपट बन भी गया और जल्दी से अचार ख़राब भी नहीं होगा क्योंकि एक साथ डबल काम हुआ है ना दोस्तों। तो चलिए दोस्तों छानने के बाद हम चलते हैं कढ़ाई की तरफ। कढ़ाई मैंने गैस पे चढ़ा दी, उसमें डालेंगे हम सरसों का तेल। तेल बहुत ही अच्छे से आपको गर्म कर लेना है। उसके बाद गैस की आंच ऑफ कर देना है। तेल थोड़ा ठंडा हो जाए उसमें डालें एक चम्मच काली वाली सरसों। उसके बाद दोस्तों इसमें आप डालेंगे दो बड़ा चम्मच कुटा हुआ सौंफ। उसके बाद एक चम्मच डालेंगे इसमें कुटा हुआ जीरा, आधा चम्मच डालेंगे यहाँ मेथी दाना कुटा हुआ, डेढ़ बड़ा चम्मच कुटी हुई डालेंगे काली मिर्च और इसमें डालेंगे मंगरेल या आप कह लीजिए काला जीरा। उसके बाद दोस्तों उसको चिटकने के बाद इसे थोड़ा सा मिला देते हैं अच्छे से।
क्योंकि मसाले जलने ना पाए दोस्तों, इस बात का आपको ध्यान रखना है। गैस की आंच मैंने ऑफ़ किया, जैसे कि मैंने पहले भी आपको कहा है। उसके बाद इसमें डालेंगे दोस्तों यहाँ पे देखिए है कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर आधा चम्मच, दो बड़ा चम्मच धनिया का पाउडर है, आधा चम्मच है हींग। यहाँ पे मैंने एक चम्मच लिया है हल्दी का पाउडर और दो बड़ा चम्मच लिया है मैंने तीखी लाल मिर्च का पाउडर। आप मिर्च अपने स्वाद अनुसार ऐड कर सकते हैं इसमें। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। इससे क्या होगा दोस्तों, मसाले अच्छे से पक भी जाएंगे और मसाले हमारे जलेंगे भी नहीं। तो ये देखिए, ये अच्छे से मैंने इसमें मिला दिया है। उसके बाद इसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मच नमक। दोस्तों जो अचार वगैरह हम बनाते हैं उसमें नमक थोड़ा ज़्यादा ऐड होता है क्योंकि वो खट्टा होता है, नमक बहुत तेज़ी से सोखता है। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे आम और उनको अच्छे से हम मिलाएंगे। इस समय दोस्तों गैस की आंच आपको ऑन कर देनी है और उसे पूरा लो मीडियम कर देना है और लो मीडियम आंच पे आपको इसे पाँच या छः मिनट तक पकाना है। इसे ढक देते हैं पाँच मिनट के लिए। गैस कहीं से निकालना नहीं चाहिए, इस बात को आपको ध्यान रखना है। पाँच मिनट के बाद इसे खोलेंगे तो पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं दोस्तों मैंने लो मीडियम आंच पे इसे पकाया है। इस समय गैस की आंच हम बंद कर देंगे और इसे अच्छे से हम मिला देते हैं। तो ये रहा दोस्तों, आप देख सकते हैं आम का कलर भी बदल गया है। तो ये झटपट अचार बन के पूरी तरह से कंप्लीट है। तो दोस्तों आप भी इस रेसिपी को बनाइएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। फिर मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में।